हेलो फ्रेंड्स मेरे यूटीब चैनल इंगलिश रहस्ते में आप सभी का सुवागत है और आज हम पढ़ेंगे आलेमेंट हमारी पोयम जिसे कंपोस किया है पीबी शैले ने तो चलिए सेंट्रल थीम, सेंट्रल आइडिया केंद्रिय भाव हम पोयम का जान लेते हैं आलेमेंट पीबी शैले की एक शॉर्ट लिरिक है जो कवी के निराशावादी विचारों को अभिवेत करती है इस पोयम को पोईट ने 1821 में लिखा था मतलब अपनी मृत्तियों से एक साल पहले एक वर्ष पहले शायद उन्हें उस समय पर कहीं ये एसास हो गया था कि अब वो इस संसार में जाद समय तक रहने वाले नहीं है मतलब मृत्तियों के निकट है और ये विचार की मृत्तियों के निकट है या ये संसार उन से छूटने वाला है यह विचार उनके हिर्दय को निराशा वे दुख से भर देते हैं और इसी निराशा और इसी दुख की अभिवेक्ति का नाम है अरलेमेंट नव लेट्स रीड देपोएम फ्रम देवेरी फर्स लाइन ओ वर्ड ओ लाइफ ओ टाइम और फोलेमेंट वो संसार के जीवन के और समय के अनतिम छोर पर खड़े वोए हैं उनके कहने का तात पर रहे है कि अब उनसे ये संसार भी छूट जाएगा ये जीवन भी छूट जाएगा और ये समय भी छोड़ जाएगा मतलब संसार की भववता जीवन की सुंदरता और समय की उपियोविता उनके लिए शून्ने हो जाएगी ट्रेंबलिंग एड़ दाट वेर आई हैड इस्टूड बिफोर ट्रेंबलिंग शिवरिंग कपकपा जाते हैं इस विचार से ही कपकपा जाते हैं कि पहले वह कहां खड़े हुए थे मतलब पहले वो मनमस्तिश से कितना मजबूत थे उनकी विलपावर कितना स्ट्रॉंग थी जब उन्होंने अपने जीवन में इतने संकटों का दुखों का और परिशानियों का सामना किया उस जीवन को जो संघर्षों की एक कहानी रहा एक कुशल युद्धा के समान उसमें लड़कर के बहार आए तब वो भैबीत नहीं हुए लेकिन आज आज ये सोच करके कि वो क्या थे और आज क्या हो गए हैं ये सोच करके ही कप कपा जाते हैं और एक प्रिश्ण कर उठते हैं क्या प्रिश्ण वैन विल रिटेन दा ग्लोरी ओफ यूर प्राइम ग्लोरी गौरब शान कि हे संसार हे जीवन हे समय क्या तुम्हारे आनंद का गौरब कभी लौट पाएगा कि हे संसार हे जीवन हे समय क्या तुम्हारे आनंद का गौरब कभी लौट पाएगा यानि वो संसार जिसमें उन्होंने बहुत सुंदर सुंदर करत्य किये वो जीवन जो कठोर होती हुए भी जिसका उन्होंने बहुत ही सच्चे मन से और बहुत ही कुशल योद्धा के समान जिसको उन्होंने जिया जिसका सामना किया और टाइम और वो समय जिसका हर्शान उन्होंने प्रियोग किया क्या इन सब का गौरब कभी लौट पाएगा उनके प्रिश्ण का जवाब उन्हें उनके अंतरात्मा से मिलता है की नो मोर और नेवर मोर नहीं और अब कभी भी नहीं चलिए नाउ भी कम टू अबर नेक्स स्टेंजा आउट अफ दे अड नाइट चाहे दिन हुया रात मतलब संपून जीवन अजो हैस टेकन फ्लाइट कभी के संपून जीवन से आनंद ने एक उडान भर ली है कभी के संपून जीवन से आनंद ने एक उडान भर ली है कहने का मतलब है कभी के जीवन में अब सुख नहीं रहा है केवल दुख और निराशा ही शेश बच्ची है फ्रेश स्प्रिंग एंड समर एंड विंटर होर फ्रेश स्प्रिंग सुंदर, ताजा बसंद समर, ग्रीश्म रितू विंटर होर तेज ठंड होर वैसे तो वाइट स्नो को कहते हैं लेकिन यहाँ तेज ठंड से मतलब है तेज सरदी के मौसम से मतलब है शरद रितू ताजा बसंद, ग्रीश्म और कड़कड़ाती ठंड कड़कड़ाती शरद रितू मुँ माई फेंट हट मेरे हिर्दे को भर देती है मेरे कमजोर हिर्दे को भर देती है कि प्रकरती की खूप सुरक रितुवेंं जो इतनी सुख को देने वाली हैं वो आज कभी को कमजोर हिर दे को दुख से भर रहे हैं क्योंकि देखा भी गया है कि एक सुखी विक्ति ही प्रकर्ती के सुंद्र रेक आनंद ले सकता है दुखी विक्ति कभी इनका आनंद नहीं उठा सकता है तो आज वो अपने लाइफ के स्टेज पर हैं जहां उनका हिर्दे कमजोर हो गया है दुख और निराशा से भरा हुआ है इसलिए प्रकर्ति के जो इतने खुबसूरत द्रश्य हैं मनोरम द्रश्य हैं यह लुभावनी रित्वे हैं वो भी वो सब उनके कमजोर हिर्दे को लेकिन जहां तक आनंद की बात है प्रक्राइब और प्रसाननतy की बात है नहीं और शाय दबर कभी नहीं एक बर प्रसे देख लेते हैं कभी के जीवन से ओ अनंद Näहें अक कुरान भरली है और ताजा बसंत ग्रीश्म और शरद रितु सब सारी रितुएं उनके हिर्दे को दुख से भड़ देती हैं और जहां तक अनन्दी की बात है तो वो अब नहीं और शायद कभी भी नहीं तो वोक्त्ति का ग्याद. जाल को भुचाँ सबस्क्राइब। पर चाल को प्रद बेल प्रेडिये हैं प्रदाद कार। इस जाड़ भी नहीं हूं झाल मुपक्ति का ड्रीश बान भी नहींरे.